हेलो एंड welcome दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आपके पास एक laser engraving machine है या आप एक laser engraving machine को परचेज करना चाहते हो तो आज की ये वीडियो आपके लिए देखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि एक laser engraving machine को इस्तेमाल करने के लिए हमें कौन कौन सा पॉइंट्स के ऊपर हमें ध्यान में रखते हुए laser engraving machine को इस्तेमाल करना होता है। तो जो लोग laser engraving machine नया नया लिया है या लेने के लिए सोच रहे हैं तो उनके लिए मैंने पांच ऐसा पॉइंट को तैयार किया हूं जो कि आपको एक laser engraving machine को इस्तेमाल करने के लिए आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो हमारे इस पाँच पॉइंट के अंदर सबसे पहले जो पॉइंट आते हैं वो डिज़ाइन। तो एक laser engraving machine को इस्तेमाल करने के लिए आपको सबसे पहले जो करना होता है वो डिज़ाइन आपको सिलेक्ट करना होता है। ये देखिए हमारे पास एक laser engraving machine है। अगर मैं चाहता हूं कि इस laser engraving machine के जरिए कुछ भी चीज़ कटिंग करना है या पेंटिंग करना है या एनग्रेव करना है तो उसके लिए सबसे पहले हमें डिज़ाइन को सिलेक्ट करना होता है। वो डिज़ाइन कुछ भी हो सकता है, मेरा पिक्चर भी हो सकता है, मेरा नाम भी हो सकता है, मेरा ब्रांडिंग का लोगो भी हो सकता है या कोई और चीज़ भी हो सकता है। तो सबसे पहले आपको ये सिलेक्ट करना होता है कि हमें कौन सा डिज़ाइन प्रिंट करना है या कौन सा डिज़ाइन हमें एनग्रेव करना है। तो ये रहा हमारा फर्स्ट पॉइंट है। उसके बाद हमारे पास जो दूसरा पॉइंट होता है वो किस मटेरियल्स के ऊपर हम एनग्रेव या कटिंग करना चाहते हैं उस मटेरियल्स को आपको चूज़ करना पड़ेगा। उसके बाद आपको उसका थिकनेस भी मेजरमेंट करना पड़ेगा। मटेरियल्स का मतलब ये होता है कि दोस्तों फॉर एग्जांपल देखिए मेरे हाथ में ये जो एफ डी एम का प्लाईवुड है इसके ऊपर भी आप एनग्रेव कर सकते हो। जब आप सिलेक्ट कर लोगे कि कौन सा हमारा डिज़ाइन को प्रिंट करना है या एनग्रेव करना है, उसके बाद आपको इस टाइप का मटेरियल को चूज़ करना होता है। अगर आप इस टाइप का एफ डी एम के ऊपर प्रिंट नहीं करना चाहते हो तो आप चाहते हो कि इस टाइप का जो हमारा मेटल का बॉटल होता है उसके ऊपर प्रिंट करना है तो भी आप कर सकते हो। आप देखिए यहाँ पे हमने अपने लोगों का जो प्रिंट करा हूँ। इसके अलावा भी आप चाहते हो कि कोई प्लास्टिक के ऊपर कटिंग करना है वो भी आप कर सकते हो, या आप कुछ लेदर के ऊपर प्रिंटिंग करना चाहते हो, कटिंग करना चाहते हो, वो सब कुछ आपको हो जाएंगे। तो ये जो दोस्तों हमारा दूसरे नंबर पे पॉइंट है यही है कि आपको मटेरियल को चूज करना होगा। उसके बाद इसका जो थिकनेस है यहाँ पे देखिए थिकनेस मेजरमेंट करना होता है आपको, और ये थिकनेस कहाँ पे और किस लिए मेजरमेंट करना होता है ये भी आपको बताऊंगा अगले पॉइंट के अंदर। तो जब आप डिज़ाइन और मटेरियल चूज कर लिए हो उसके बाद हमारे अगला यानी कि तीसरी जो पॉइंट होता है वो साइज होता है। देखिए दोस्तों आपके पास जो laser engraving machine है उसका साइज आपको पता होना चाहिए। देखिए हमारे पास जो laser engraving machine है इसका साइज जो है चार सौ बाय साढ़े चार सौ एम एम तक ये प्रिंट करने का क्षमता रखती है, यानी कि इसका जो प्रिंटिंग साइज है वो चार सौ बाय साढ़े चार सौ। तो आपको ऐसा मटेरियल और ऐसा साइज का मटेरियल को चूज़ करना है जो कि आपको चार सौ बाय साढ़े चार सौ एरिया के अंदर फिट हो जाए। तो देखिए अभी ये जो आप मटेरियल देख रहे होंगे इसका साइज चार सौ बाई चार सौ से बहुत ही कम है। अगर मैं इसको मेजरमेंट करने जाऊं तो मैं आपको दिखाता हूं कि इसका साइज वो कितना एम एम है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो हमारे हाथ में एफ डी एम प्लाईवुड है इसका साइज है इसका साइज है hundred M M by hundred M M. तो ये जो प्लाईवुड है बहुत ही आसानी से हमारे इस laser engraving machine के अंदर फिट आ जाएंगे। तो इसके ऊपर हम बहुत ही आसानी से एनग्रेविंग, कटिंग, प्रिंटिंग सब कुछ बहुत ही आसानी से कर सकता हूँ। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आप हंड्रेड के जगह पाँच सौ बाई पाँच सौ एरिया के अंदर प्रिंट करना चाहते हो तो उस सिचुएशन में आपका ये प्रिंटर काम नहीं आएंगे। उसके लिए आपको बड़े एनग्रेविंग मशीन की जरूरत पड़ेगी जिसका साइज पाँच सौ बाई पाँच सौ होगा। तो ये था हमारा दोस्तों तीसरी पॉइंट। उसके बाद अगला यानी कि चौथा जो हमारा पॉइंट है वो है लेज़र पावर। जब आप डिज़ाइन, मटेरियल और साइज ये सारे सिलेक्ट कर लिए हो, उसके बाद आपको देखना होगा कि आपके पास जो laser engraving machine है उसका पावर कितनी है। हमारे पास ये जो laser engraving machine है ये फाइव पॉइंट फाइव वाट का laser engraving machine है। इसके अंदर जो यहाँ पे C O two laser diode लगा हुआ है इसका पावर मैक्सिमम फाइव पॉइंट फाइव वाट का है। तो मान लीजिए आपको कोई ट्वेल्व एम एम या फाइव एम एम या कोई ज़्यादा एम एम का कटिंग करना है तो उस समय आप इसके ज़रिए सारे काम नहीं कर सकते हो। अगर आपको ट्वेल्व एम एम का कोई भी कटिंग करना है तो इस laser machine के ज़रिए या इस लेज़र डायोड के ज़रिए नहीं हो पाएगा, क्योंकि इसका जो कटिंग का क्षमता है वो ज़्यादा नहीं है और उसके लिए आपको पासेस की ज़रूरत पड़ेगी होगा। लेकिन दोस्तों आपको बहुत ही दिक्कतें होंगे। यहाँ पे देखिए इस एफ डी एम का जो साइज है मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसका जो थिकनेस है यानी कि इस मोटाई जो है वो कितना है, टू एम एम इसका मोटाई है। तो इस एफ डी एम को बहुत ही आसानी से इस मशीन के जरिए कट कर देगा एक ही पासेस पे, यानी कि हमारे कितने बार घूमेगा, यानी कि हमारा जो लेजर का जो पॉइंटिंग होगा या लेजर जो लाइट होगा वो लाइट कितने बार इसके ऊपर से जाएंगे तब हमारा कटिंग होगा। ये टोटली डिपेंड करेगा हमारा लेजर डायोड के पावर के ऊपर। अगर आपके पास कोई सौ वाट का लेजर डायोड का पावर वाला आपके पास laser engraving machine है तो आप इसको कटिंग करने के लिए अगर आप टेन परसेंट भी पावर दोगे और एक पासेस के जरिए आप इसको कट कर सकते हो। लेकिन इसी चीज़ को अगर इस मशीन के जरिए हम कटिंग करेंगे तो मिनिमम आपको पाँच पासेस करने पड़ेंगे या छः पासेस करने पड़ेंगे हंड्रेड परसेंट पावर के लिए। यानी कि आपको प्रिंटिंग के समय एक सॉफ्टवेयर आती है, उस सॉफ्टवेयर के अंदर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। जब इसको हम कटिंग करेंगे इस लेजर से जो है हमारा हंड्रेड परसेंट जिसका पावर है यानी कि five point five watt full हमारा इसके अंदर आएंगे और छः पासेस करने के बाद ये कटिंग हो पाएगा। लेकिन अगर आपके पास कोई सौ वाट का लेजर डायोड है तो उसके अंदर आपको टेन परसेंट सिलेक्ट करके आपको एक पासेस के अंदर ही आपको इसको कट कर सकते हैं। यानी कि अगर टेन परसेंट हम सिलेक्ट करेंगे तो टेन वाट का पावर जो है इसके अंदर से निकलेगा और एक पासेस के जरिए हमारा ये कट हो जाएगा। तो ये जो चीज़ है दोस्तों बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, मुझे भी पहले पता नहीं था कि हम इसको कटिंग कैसे करेंगे। हमारे पास तो ये फाइव पॉइंट फाइव वाट का laser machine है, और इसके जरिए हम तो ज़्यादा काम नहीं कर सकते, लेकिन दोस्तों कर सकते हो। इसके लिए आपको थोड़ा सा अपने दिमाग को लगाना होगा और थोड़ा सा टेक्नोलॉजी को प्रयोग करना होगा, जिसके बाद आप बहुत ही आसानी से कोई भी चीज़ कटिंग या प्रिंटिंग या एनग्रेविंग बहुत ही आसानी से कर पाओगे। लेकिन दोस्तों इसके ज़रिए आप बहुत ही ज़्यादा मोटाई का कटिंग नहीं कर पाओगे, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, क्योंकि ये हमारा laser machine का पावर जो है बहुत ही कम है। तो ये जो चार नंबर पे पॉइंट है ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है एक laser engraving machine को ऑपरेट करने के लिए। उसके बाद हमारा लास्ट में जो पॉइंट आती है वो है पोजीशन। जब दोस्तों हम कोई भी एनग्रेविंग करता हूँ, चाहे वो छोटे चीज़ हो या बड़े चीज़ हो, तो उसके लिए हमें जहाँ पे प्रिंटिंग करनी है या एनग्रेविंग करनी है या कोई ऐसा सेंसिटिव चीज़ है जिसके ऊपर हमें बहुत ही अच्छे से उसके ऊपर प्रिंट करना है, तो उसके लिए आपका पोजीशन जो है बहुत ही मायने रखता है। अगर सही जगह पे आप जो है उस मटेरियल को नहीं रखोगे तो प्रिंटिंग अच्छे से नहीं हो पाएगा और सही जगह पे नहीं हो पाएगा। इसलिए जब भी आप कोई भी प्रिंटिंग करोगे या एनग्रेविंग या कटिंग करोगे laser engraving machine के ज़रिए, तो उस समय आपको जो मटेरियल आप इस्तेमाल करने जा रहे हो उस मटेरियल को बहुत ही अच्छे तरीके से सही जगह पे रखना होता है। यहाँ पे देखिए हमारे पास ये laser engraving machine है, तो आप चाहते हो इस laser engraving machine का जो लेज़र डायोड है वो हम बीच में रखेंगे और बीच में रखने के बाद ये कटिंग करें, ये भी आप कर सकते हो। इसके लिए आपको अपने जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं अपने सिस्टम के अंदर, उस सॉफ्टवेयर के अंदर आपको सेट करना होता है कि हमारा laser engraving machine का जो लेज़र हेड है उसका पोजीशन क्या होगा। उसके बाद आप इस तरीके से नीचे कोई भी चीज़ जिसके ऊपर प्रिंटिंग करना चाहते हो उस मटेरियल को नीचे रखना है और उसके बाद आपको पहले टेस्ट करके देखना है कि हमारा लेज़र हेड कितने दूर तक जा रहा है, उसके बाद ही आपको प्रिंटिंग के लिए स्टार्ट शुरू करना है। तो ये था दोस्तों हमारे पांच पॉइंट जो कि laser engraving machine को इस्तेमाल करने के लिए आपको जानना बहुत ही जरूरी है। तो हमने ऑलरेडी laser engraving machine के ऊपर दो वीडियो डाल दिया हूँ, जहाँ पे हमने बताया हूँ कि laser engraving machine को हम कहाँ कहाँ पे कैसे इस्तेमाल कर सकता हूँ, कौन कौन सा मटेरियल्स के ऊपर इसका लेज़र के जरिए प्रिंटिंग, एनग्रेविंग और क्या क्या कर सकता हूँ, सारे जानकारी आपको हमारे पिछले वीडियो के अंदर मिल गया होगा। और इसके बाद और भी चार वीडियोस आएंगे जहां पे आपको laser engraving machine के बारे में और भी बहुत सारी चीज़ें पता चलेगा। टोटल सात वीडियो का हमारा ये सीरीज है, पहले हमने दो डाल दिया हूँ, ये तीसरे नंबर है, उसके बाद चार आएंगे। तो अगर आप laser engraving machine के जरिए महीने में लाखों रुपीस कमाना चाहते हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके बाद हमारे इस चैनल पर laser engraving machine के ऊपर आगे जो वीडियो आएंगे उसको भी आप देख लीजिएगा। आपको laser engraving machine के ऊपर जितने भी डाउट्स होंगे वो सारे क्लियर हो जाएंगे। और दोस्तों अगर आपके मन में कुछ भी सवाल या सुझाव है laser engraving machine को लेकर तो नीचे कमेंट करके बताइए, और दोस्तों हो सके तो मैं आपका कमेंट का रिप्लाई जो है नेक्स्ट वीडियो में कर दूंगा। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है, अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी प्रकार के और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.